नमस्कार दोस्तों कैसे हैं? आप से मैं आशा करता हूँ, आप सब बहुत अच्छे से होंगे मैं समिश हार्ण टड़ चानल में आप सबका एक बाग फर से स्वागत करता हूँ दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हो, मेरे पास है ये पैकनट यसे मैंने मंगाया है Amazon.in से और इसके अंदर है TP-Link का Bluetooth Dongle जिसका model नमबर है UV500 अभी हाली में मैंने अपना एक PC बिल्ड किया था उसके मदर वोर्ड में कोई भी Wi-Fi या Bluetooth का option नहीं है इसी लिए मैंने ये Bluetooth Dongle मंगाया है इसकी मदद से हम अपने wireless headphone, mouse, keyboard, speaker इस तरह की devices को अपने PC या laptop से connect कर सकते हैं TP-Link का ये Bluetooth Dongle इस तरह की packing मा आता है यहाँ पर TP-Link की branding देखने को मिल जाती है Bluetooth 5.0, Nano USB adapter, UV500 इस पर हमें एक साल की warranty मिलती है कीमत है केवल 599 रुपीज इसका बाइनिंग मैंने वीडियो के description में दे रखा है वहाँ से जाकर अगर आप चाहो तो इसे purchase कर सकते हो Bluetooth 5.0, Faster Speeds, Further Coverage, Windows 10, Windows 8.1, Windows 7 सभी पर ये बहुती आसानी से काम करता है फटा-फट से इसे open करके देख लेते हैं इसके साथ हमें एक user manual दिया गया है इसके अंदर सारी details देखने को मिल जाएगी कैसे हमें इसे यूज करना है कैसे हमें इसके Bluetooth driver को install करना है सारी details इस user manual के अंदर मिल जाती है ये है TP-Link Bluetooth 5.0 Nano Adapter इसका model number है UV500 काफी compact size है और अब हम इसे install करके देखेंगे install करना बहुत ही आसान है आपको अपने laptop या PC के USB port पर इसे insert कर देना है आप देख सकते हो यहाँ पर Bluetooth का एक symbol बनके आ गया है यानि हमारे PC पर आप Bluetooth on हो गया है अब आपको Bluetooth से किसी भी device को connect करने के लिए simple यहाँ पर किसी भी driver की जरूद नहीं है Bluetooth का यह जो option आ रहा है इस पर आपको click करने ना है तो आप TP link की official website पर जाकर वहाँ से इसके driver को install कर सकते हो यह easily काम करना start कर देगा तो मेरे PC में इसने driver को अपने आपी detect कर लिया है मुझे कोई भी driver install करने की जरूद नहीं पड़ी है अब आप यहाँ देख सकते हो show Bluetooth devices का option आ रहा है send a file, receive a file यह सारे option हमें यह मिल रहे है अब आपको अपने PC पर कोई Bluetooth device connect करनी है तो उसके लिए आपको यहाँ add a Bluetooth device पर click कर देना है जैसी हम यहाँ click करेंगे इस तरह से एक window open हो जाएगी pop-up window open हो जाएगी उसके बाद आपको यहाँ एक option दिखाई देगा add device आपको add device पर click कर देना है उसके बाद यहाँ option आएगा आपको किस तरह की device connect करनी है आप Bluetooth, mic, keyboard, pen, audio devices, controller कुछ भी आप यहाँ connect कर सकते हो तो मैं यहाँ पर अगर आपको wireless display connect करना हो तो उसका option भी हमें यहाँ मिल जाता है मैं यहाँ पर Bluetooth पर click कर दूँगा और जैसी हम Bluetooth पर click करेंगे यह device को search करना start कर देगा तो यहाँ पर आप देख रहे हो हमारा Realme 5 Pro मेरा mobile phone भी यहाँ शो हो रहा है इस पर मैं click कर दूँगा जैसी हम यहाँ पर click करेंगे हमारा phone यहाँ पर connect हो जाएगा आप देख सकते हो प्रेस connect if the pin on Realme 5 Pro match this one उसके बाद हमारे mobile phone पर जो भी pin आ रहा है उसे हम इससे pair कर लेंगे हमारा mobile phone इसके साथ pair हो जाएगा हमारे PC से connect हो जाएगा आप देख सकते हो Realme 5 Pro हमारा यहाँ पर connect हो गया है डन पर click करेंगे इसे तो दोस्तो टीपी लिंक इस Bluetooth adapter को connect करना यूज करना बहुत ही आसान है आपको अपने PC लैप्टॉप के किसी भी USB port पर इसे connect कर देना है और यह काम करना start करतेगा इसके अलावा मैंने इसकी range चेक करके देखी तो मेरे पूरे घर में यह आराम से connect हो रहा है आराम से यह काम कर रहा है यानि 15 से 20 मीटर तक की दूरी तक की आराम से काम कर देता है इसके अलावा अगर इसकी quality की बात करें quality काफी बढ़िया है एक साल की warranty हमें इसके उपर मिल रही है साथी साथ TP लिंक का नाम भी इसके साथ जुड़ा हुआ है TP लिंक एक जाना माना brand name है अगर आप भी इसे purchase करना चाहते हो तो इसका buy link मैंने वीडियो के description में दे रखा है महाँ से जाकर आप भी इसे purchase कर सकते हो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों मिलते हैं अपने next वीडियो में तक तक के लिए जहिंद वंदे मातरव